Serial Anupamaa में आने वाला है इंटरेस्टिंग मोड, जहां Anupamaa पहली बार मुंबई पहुंचकर समुद्र देखने के लिए है एक्साइटेड, तो वहीं Vanraj और Kavya भी अचानक पहुंचेंगे मुंबई और पहली बार Anuj Vanraj को कबूल करता है कि वो Anupamaa से प्यार करता है। जी हां, सीरियल Anupamaa में जहां आपने देखा कि कैसे Anupamaa ने अपनी पहली उड़ान भरी, वो Anuj के साथ मुंबई बिजनेस ट्रिप पर गई। बचपन से ही उसका सपना था कि वो हवा में उड़े और साथ ही समुद्र को करीब से देखे, और Anuj की बदौलत Anupamaa के सारे सपने अब सच हो रहे हैं। Anupamaa Anuj से उसकी कुछ तस्वीरें लेने के लिए कहती है। वो उसे बाबूजी के पास भेजती है और उन्हें बताती है कि वो बिजनेस क्लास में है और उड़ने के लिए काफी एक्साइटेड है। बाद में जब विमान उड़ान भरता है तो Anupamaa की आंखों से आंसू आ जाते हैं, लेकिन वहीं Anuj को डरा हुआ देखकर उससे हंसी छूट जाती है। हालांकि Anupamaa Anuj को सांत्वना देती है और हनुमान चालीसा का पाठ पढ़ने के लिए कहती है। Anuj कुछ समय बाद ठीक हो जाता है और Anupamaa को अपनी पहली उड़ान का आनंद लेने के लिए कहता है और वो दूसरी सीट पर चला जाता है। बाद में जब खाना परोसा जाता है तो Anuj उसे नहीं लेता, इसलिए Anupamaa उसे घर का खाना देती है। वहीं सीरियल में आएगा नया ट्विस्ट, जब Anuj उसे समुद्र के किनारे ले जाएगा, जहां Anupamaa अपने एक्साइटमेंट को रोक नहीं पाएगी। लेकिन तभी कहानी में आएगा ट्विस्ट, जब Vanraj और Kavya वहां पहुंच जाएंगे, जिसे देखकर Anupamaa चौंक जाएगी। इसके साथ ही सीरियल के अपकमिंग एपिसोड में देखने को मिलेगा बड़ा ट्विस्ट, जब समंदर के किनारे Anuj और Anupamaa को देखकर Vanraj Anupamaa को ताना मारेगा। वहीं ये बात Anupamaa को काफी परेशान करती है और इस बात से Anupamaa काफी आहत होती है। वहीं बाद में Anupamaa Anuj से Vanraj के व्यवहार के लिए माफी भी मांगती है। वहीं सीरियल की कहानी में आएगा बड़ा ट्विस्ट, जब Anupamaa और Anuj एक होटल में खाना खाने जाते हैं, जहां Anuj को खाना खाते वक्त खांसी आ जाती है। तब Anupamaa Anuj की पीठ थपथपाती है।
ठीक उसी वक्त Vanraj और Kavya भी उसी होटल में आते हैं और Vanraj ये सब देख लेता है और वो Anupamaa के पास जाकर उससे कहता है कि वो अपने परिवार की प्रतिष्ठा खराब कर रही है। इतना ही नहीं, Vanraj Anupamaa से कहता है कि कॉलेज की चिंगारी अब पूरी आग में बदल गई है। ये सुनकर Anupamaa होती है गुस्सा और वो Vanraj को देती है जवाब कि ऐसा सवाल पूछने का उसका क्या अधिकार है। Anupamaa Vanraj से बताती है कि वो वही थी जिसने अपनी शादी को साथ रखा क्योंकि वो हमेशा चुप रहती थी। वहीं Vanraj ये बात स्वीकार करता है कि अनुज के साथ उसकी दोस्ती से उसे जलन होती है। इसके साथ ही सीरियल की कहानी में आएगा नया ट्विस्ट, जब होटल में दो लड़के अपने दोस्तों के लिए जूस में कुछ वोडका मिला देते हैं, लेकिन ये गलती से अनुज और Vanraj के पास चला जाता है। आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे कि Vanraj और अनुज नशे में हैं और वो दिल खोलकर डांस करते हैं। वहीं दोनों की होती है बातचीत, जहां अनुज Vanraj को कबूल करता है कि वो Anupamaa से प्यार करता है। वेल, अब Vanraj और Kavya मुंबई क्यों आए हैं और अनुज के इस कबूलनामे के बाद Anupamaa की लाइफ में क्या फिर से आएगा कोई नया ब्रेक, ये देखना दिलचस्प होगा।